नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी दोस्तों का हमारे YouTube, Facebook व Instagram पर। दोस्तों, 15 बड़ी महत्वपूर्ण प्रभावशाली भविष्यवाणियां जो एक व्यापक प्रभाव आपके जीवन में छोड़ेंगी, हमारे जीवन में छोड़ेंगी और मिथुन राशि के वालों के जीवन में छोड़ेंगी। और मिथुन राशि बुध की राशि है। अब क्या होगा, किस तारीख में कौन सी बड़ी भविष्यवाणी घटित होती हुई नजर आ रही है, और कुछ चार पांच तो ऐसी भविष्यवाणियां हैं जिनका बहुत बड़ा व्यापक प्रभाव पड़ेगा आपके जीवन पर और हमारे जीवन पर। इसलिए दोस्तों, वीडियो को पूरा सुने, अंत तक सुने, बहुत कुछ सीखने को, बहुत कुछ समझने को आपको प्राप्त होगा। और आज मैं आपको पूरी गहराई के साथ में सारी चीज़ें समझाऊंगा, इसलिए जुड़े रहिए, वीडियोस का आनंद उठाइए और साथ में इन पंद्रह भविष्यवाणियों को सुनना तो चाहिए ही चाहिए, बाकी आपकी इच्छा है। मैं तो बनाता हूँ आपके लिए, तपस्या करता हूँ आपके लिए, रिसर्च करता हूँ आपके लिए, ताकि आप अवगत हो सको, क्योंकि बहुत सारी ऐसी अधूरी इच्छाएं हो सकता है इस साल रह जाएं जो आप चाहते थे पूरी हो पर नहीं हो पाई, वो अगले वर्ष हों और बिल्कुल हो सकती हैं, क्योंकि इस साल के कंपैरेटिवली जो नेक्स्ट ईयर ग्रहों का प्रभाव रहेगा वो और ज़्यादा प्रभावशाली रहने वाला है। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनके लिए शनिदेव बहुत अच्छा फल देंगे, और मिथुन राशि के लिए तो वैसे भी शनि बहुत अच्छा फल देंगे, क्योंकि शनिदेव डिग्री के लिए अगले साल बहुत बलवान होंगे और अपनी मूल त्रिकोण राशि को छोड़ करके सिंह अपना ये स्वयं राशि वाला फल देंगे। तो इसीलिए शुरुआत करता हूँ और सबसे इम्पॉर्टेंट आपको ये बता देता हूँ कि आपके लिए एक देवगुरु बृहस्पति बड़ा रोल प्ले करेंगे और देवगुरु बृहस्पति मई महीने में राशि परिवर्तन कर जाएंगे और वो ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे, इधर दो नंबर राशि में। वैसे तो इस घर में आकर के वैराग्य भी देते हैं, परोपकार भी देते हैं, आध्यात्मिक चिंतन भी देते हैं, पर ये फल के रूप में उतना अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाएंगे आपको। तो आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले मैं आपसे जिस भविष्यवाणी के बारे में बात करना चाहता हूँ वो आपके खुद बुध से ही संबंधित है। आपकी राशि के जो मालिक हैं वो बुध देवता बनते हैं और वर्ष की शुरुआत में इनका जो प्लेसमेंट है वो मुझे अच्छा नहीं दिखाई दे रहा। पर हाँ, ये ज़रूर बोलूँगा कि मैंने बोला शुरुआत में, पर कुछ ही दिनों के बाद तो पहली बड़ी भविष्यवाणी अब आप नोट कर लीजिए, वो ये कहती है कि दिनांक सात जनवरी 2024 को, जी हाँ, आपके बुध ग्रह इधर आ जाएंगे धनु राशि में, सेवन्थ हाउस में, पत्नी के घर में, और आपके मान सम्मान को देखेंगे, आपके शरीर को देखेंगे, आपकी उन्नति को देखेंगे, आपके व्यक्तित्व को देखेंगे, भाषा शैली को देखेंगे, और क्या लेकर के देखेंगे, ये देखेंगे सुख साधन, प्रॉपर्टी, वाहन, ज़मीन जायदाद को लेकर के। तो ऐसी स्थिति में सुख साधन, प्रॉपर्टी, वाहन के मालिक होकर के, मान सम्मान के मालिक होकर के जब ये आपके शरीर को देखेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। और ये 7 जनवरी 2024 से आपका समय काफ़ी अनुकूल चालू होगा और दिनांक 1 फरवरी 2024 तक ये समय अच्छा चलेगा। पहली भविष्यवाणी आपने सुन ली। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूँ दूसरी बड़ी भविष्यवाणी, और वो मैं आपसे कहना चाहूँगा दिनांक 20 फरवरी से लेकर के और दिनांक 7 मार्च तक। इस टाइम पीरियड को भी आप विशेष रूप से नोट कर लीजिएगा। इस टाइम पीरियड में आपका जो बुध है वो आपकी राशि का मालिक होकर के, आपके सुख साधन का मालिक होकर के इधर भाग्य के घर में रहेगा और वो भी शनि के साथ रहेगा। जी हाँ, कितनी सुंदर युति बनेगी शनि की और बुध की। भाग्येश भाग्य के घर में और राशि का स्वामी भी इधर भाग्य के घर में, और फिर राशि से और दोनों राशि यानी कि यहाँ मिथुन इधर पड़ रही है और कुंभ राशि भाग्य में पड़ रही है, तो नव पंचम भी हो जाएंगी दोनों राशियां एक दूसरे से। तो दूसरी भविष्यवाणी में भाग्य के अनुरूप आपका कार्य सिद्ध होगा। ऐसे शुभ योग यहाँ बनते हुए नजर आ रहे हैं। कार्य की सिद्धि होगी, इच्छाओं की पूर्ति हेतु आपको शुभ फल, शुभ आशीष प्रदान होता हुआ नजर आ रहा है। ये शुभकामनाएं, ये बेस्ट विशेज मेरी आपके लिए रहेंगी, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। इसके बाद तीसरी जो भविष्यवाणी है वो मैं आपको आगाह करने के लिए कहना चाहता हूँ, और वो रहेगी दिनांक 7 मार्च से लेकर के और 26 मार्च तक। इस टाइम पीरियड में आपके बुध नीच के हो जाएंगे, तो आपको थोड़ा अलर्ट होकर के काम करना है। सम्मान को ठेस पहुंच सकती है, कैरियर के घर में नीच होंगे तो कैरियर में कोई बाधा उत्पन्न हो सकती है, अपने लोगों से कोई धोखा मिल सकता है, कोई चीटिंग आपके साथ में हो सकती है। इस बात का ध्यान रखते हुए आपको चलना होगा। और चौथी जो बड़ी भविष्यवाणी अब आपके लिए मुझे नजर आ रही है वो शुरू हो रही है 26 मार्च 2024 को शुरू होगी और ये 9 अप्रैल तक चल रही है। तो 9 अप्रैल तक का जो ये समय रहेगा चौथी भविष्यवाणी में लाभ के दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा। वैसे तो बुध शत्रु राशि में रहेंगे, बट गुरु की बुध की युति बनेगी इधर लाभ स्थान में, तो ये युति ठीक होती है। इसके बाद मैं आपसे बात करना चाहता हूँ फिफ्थ बड़ी भविष्यवाणी की। ये भविष्यवाणी आपके लिए एक भद्र नाम का महापुरुष राजयोग लेकर के आ रही है, और जहाँ ये 3 नंबर लिखा है यहाँ ये भविष्यवाणी बनेगी। तो पांचवी क्या कहती है कि दिनांक 14 जून से लेकर के और दिनांक 29 जून तक इस टाइम पीरियड में कोई आपको अकस्मात गेन हो सकता है, और इस टाइम पीरियड में आपके लिए एक नव पंचम राजयोग भी बनेगा और सुखों के लिए और सम्मान के लिए और भाग्य के लिए ग्रह योग बहुत अच्छे हो जाएंगे, ऐसा फिफ्थ भविष्यवाणी नज़र आ रही है। बात करना चाहूँगा छठी भविष्यवाणी की। छठी भविष्यवाणी भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगी और जीवन में एक बहुत बड़ा व्यापक प्रभाव हमारे लेकर के आएगी और वो खुद आपकी राशि के स्वामी बुध से ही संबंध रखती है। दिनांक 23 सितंबर से लेकर के और 10 अक्टूबर तक इस टाइम पीरियड में आपके जो बुध ग्रह इधर 6 नंबर में आएंगे और एक भद्र नाम का महापुरुष राजयोग बनाएंगे। ये राजयोग भी बड़ा अच्छा होता है और बहुत उन्नतिवर्धक राजयोग होता है। ऐसे में आपके कार्य सिद्ध होंगे, आपके वारे न्यारे होंगे, इच्छाओं की पूर्ति होगी, सुख सुविधाओं में इजाफा होगा, राजनीति में सफलता होगी और जल्दी रिजल्ट मिलेंगे, ऐसा आपकी पत्री मुझे कहती हुई नज़र आ रही है। इसीलिए जो मैंने छठी भविष्यवाणी बताई है ये बहुत ज़्यादा आपके लिए निर्णायक मुझे नज़र आ रही है। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूँ सातवीं बड़ी भविष्यवाणी की, और ये दिनांक 10 अक्टूबर से लेकर के और 29 अक्टूबर तक चलेगी। इस टाइम पीरियड में आपकी बुद्धि के उन्नति के के घर में, नीति के, शास्त्र कला विद्वानता के घर में गोचर हो जाएगा बुध ग्रह का। तो ये 10 से और 29 अक्टूबर तक का समय बहुत ज़्यादा उत्तम रहेगा, लाभदायक रहेगा और इसमें सबसे अच्छा ये योग बनेगा कि कुछ आपको अकस्मात पैसा लगे। फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोगों के लिए, आईटी टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए लोगों के लिए बहुत ही अच्छे जो अवसर हैं वो बनते हुए नज़र आ रहे हैं। ये रही आपकी सातवीं बड़ी भविष्यवाणी। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं नेक्स्ट भविष्यवाणी के बारे में, और वो रहेगी आपके शुक्र ग्रह से संबंधित, यानी कि 8 नंबर की जो भविष्यवाणी है इसमें शुक्र का बहुत बड़ा रोल आपके जीवन में देखने को मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण ध्यान से समझ लीजिए, शुक्रदेव जो कि धन के भी कारक होते हैं, सुख सुविधाओं के भी कारक होते हैं और ग्लैमर के कारक होते हैं, ये शुक्र ग्रह आपके लिए 20 फरवरी से लेकर के और 7 मार्च तक आठवीं भविष्यवाणी में ये कहता है कि आपके ये भाग्य के घर में रहेगा इधर, और शनि शुक्र के साथ में रहेगा और पंचम का स्वामी होकर के शुक्र भाग्य में रहेगा और मिथुन राशि से नवम रहेगा, मिथुन राशि से नवम शनि भी रहेगा। तो ये टाइम लिटरली बहुत अच्छा है। इस समय में आपको कोई एजुकेशन में सफलता मिल सकती है और पिता से सहयोग मिलेगा, विदेश यात्रा के अवसर आपको प्राप्त होंगे, ऐसा आपकी Kundli कहती है। नौवीं जो बड़ी भविष्यवाणी है वो भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और इनफैक्ट उसमें तो आपके लिए एक राजयोग ही बन रहा है। और ये राजयोग इधर बनेगा जहाँ 12 नंबर लिखा है, जो कर्म का कैरियर का घर होता है, और ये 7 मार्च को बन रहा है सुबह 9:30 बजे से लेकर के और 26 मार्च को सुबह 3 बजे तक ये राजयोग बनेगा और ये नौवीं भविष्यवाणी बन रहा है। मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग, ऐसी स्थिति में आपके बुद्धि उन्नति का आपके कैरियर के साथ में संबंध बनेगा, कार्य सिद्धि होगी और पदोन्नति अच्छी होगी, काम थ्रू आउट बनने लगेंगे और साथ में होटल लाइन, फिल्म इंडस्ट्री, गायन, अभिनय, कला, फैशन, साथ में रेस्टोरेंट का काम, कंस्ट्रक्शन का काम, इससे जुड़े लोगों को विशेष सफलता मिलेगी। दसवीं जो बड़ी भविष्यवाणी है वो भी आपके लिए मुझे काफ़ी महत्वपूर्ण नज़र आ रही है और ये भविष्यवाणी शुरू हो रही है आपकी 9 अप्रैल 2024 से और फिर ये भविष्यवाणी आपकी 10 मई तक चलेगी, यानी कि फिर एक बार आपके लिए ये राजयोग बनेगा, मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग, ये फिर एक बार रिपीट हो रहा है, बहुत अच्छा रहेगा। ग्यारहवीं नंबर की जो बड़ी भविष्यवाणी है वो ये कहती है कि दिनांक 14 जून से लेकर के और 29 जून तक ये जो टाइम पीरियड रहेगा ये भी आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगा, इसमें भी आपके कार्य सिद्ध होंगे, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। और इसके अलावा एक और भविष्यवाणी मैं इसमें ऐड करना चाहता हूँ ग्यारहवें नंबर में, और वो भी आपके लिए जानना ज़रूरी है। 12 जून से और 6 जुलाई तक है ये ये टाइम पीरियड आपके व्यक्तित्व के लिए और कुछ अकस्मात धन लाभ के लिए बहुत शुभ दिखाई देता है। 12 नंबर की जो भविष्यवाणी है वो भी आपके लिए निर्णायक होगी। इसमें आपके लिए शुक्र नीच का हो जाएगा और शुक्र का नीच होना अच्छा नहीं होता, ये इधर छः नंबर राशि में नीच के होंगे, सम्मान में कमी करेंगे, इसलिए 12 नंबर में आपको सावधान रहना है भविष्यवाणी में। और ये 24 अगस्त से लेकर के और 18 सितंबर तक सावधान रहना है दोपहर में 2 बजे तक। इसके बाद फिर एक बार समय बदलेगा और वो बदलता हुआ समय आपके लिए तेरहवीं भविष्यवाणी में ये कहता है कि आपके जीवन में एकदम से लगभग 20 दिन के लिए बड़ा उछाल आएगा और ये जो बड़ा उछाल है ये अक्टूबर के महीने में देखने को मिलेगा 2024 में। बहुत उत्तम उछाल आ रहा है, कार्य सिद्धि के, सर्व कार्य सिद्धि का योग बन रहा है इस अक्टूबर के महीने में, यानी कि काम बनेंगे और ज़बरदस्त तरीके से बनेंगे। फोर्टीन नंबर की जो भविष्यवाणी है वो ये कहती है कि दिनांक 6 नवंबर से लेकर के और 2 दिसंबर तक आपको थोड़ा जीवन साथी से, खास लोगों से सावधान रहना पड़ेगा या कि व्यापारिक पार्टनर से सावधान रहना पड़ेगा, अन्यथा हानि हो सकती है। और इसके बाद जो नेक्स्ट भविष्यवाणी कहती है वो ये कहती है, यानी कि 15 नंबर की, कि इसमें आपके लिए शनिदेव वक्री होंगे और ये हो रहे हैं 29 जून को। तो शनि वक्री होते हैं तो फल थोड़ा स्लो कर देते हैं, यानी कि जुलाई से इनका स्लो फल स्टार्ट होगा, तो थोड़ा एफर्ट्स डालने पड़ेंगे हर काम के लिए, तब जा कर के काम बनेगा, पर बनेगा ज़रूर। तो दोस्तों ये है आपकी ग्रह स्थिति। यदि आप भी Kundli बनवाना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, पूजा पाठ, रत्न लेना चाहते हैं, रुद्राक्ष लेना चाहते हैं या अपना वर्ष 2024 का हस्तलिखित राशिफल बनवाना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।